तो दोस्तों आज की वीडियो में ना हम ना एक ऐसे हीरो के बारे में बात करेंगे जो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। अगर हम इसको कह देना कि ये donghua में ओवर पावर किया गया कई दफ़ा तो ये बात गलत नहीं होगी, क्योंकि इसकी पावर कई दफ़ा में ऐसी दिखाई गई है कि जैसे यार ये कोई गॉड लेवल पे ही है बस बंदा। आपने वीडियो के थंबनेल और टाइटल से तो पता लगा ही होगा कि ये वीडियो आज किस पे है और ये वीडियो आज Shi Hao पर है। इस वीडियो में ना हम Shi Hao के बारे में बात करेंगे। मैं इस वीडियो में ना आपको Shi Hao की थोड़ी बहुत पावर लेवल के बारे में और थोड़ी बहुत टेक्निकों के बारे में बताऊंगा, क्योंकि मैं आपको सारा नहीं बता सकता, इससे ना आप लोगों का सस्पेंस भी खत्म हो जाएगा और सीरीज देखने का मजा ही सारा खत्म हो जाएगा। और हाँ, इसमें ना हम ना बाकी के जो donghua है उनके हीरो के बारे में भी थोड़ी बहुत डिस्कस करेंगे, उनके बारे में भी थोड़ी बहुत बात करेंगे। दोस्तों इस बंदे ने ना ऊपर वाले रीलम के सबसे ज्यादा ताकतवर बंदों में से ना सात बंदों को मारा हुआ है जो बहुत ही ज्यादा ऊपर वाले रीलम में ही पावरफुल कहे जा सकते हैं। और उनमें से जो आखिरी वाला था वो तो बहुत ही ज्यादा पावरफुल था और उन सारों का लेवल ही Shi Hao से कई गुना ज्यादा था और उस वक्त इसका लेवल कोई खास पावरफुल भी नहीं था। लेकिन हमारे Shi Hao ने उन सबको ठोका भी सही, माना कि एंड में खुद मर गया मगर ये री इनकारनेट भी हो गया, लेकिन उन सारों को ठिकाने लगा डाला इसने। ज्यादातर लोग ना इसको साउथ के हीरो के नाम से भी जानते होंगे क्योंकि वो भी कभी नहीं हारते किसी लड़ाई में, और ये भी आप लोग देख ही सकते हो। ये भी हर donghua के हीरो की तरह ना अपने से कई गुना ऊपर लेवल वाले वॉरियर्स को आराम से मार देता है अक्सर। और इसकी सबसे ज्यादा पावरफुल टेक्निक्स में कुन पैंग टेक्निक आती है और इसने जो री इनकारनेशन टेक्निक देखी है वो भी बहुत ही ज्यादा पावरफुल है और आगे जाके वो और भी ज्यादा पावरफुल होगी। लेकिन एक बात माननी पड़ेगी, चाहे जो मर्जी है, इस donghua की ग्राफिक्स बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है, यानी इन लोगों ने ग्राफिक्स की क्वालिटी में कोई कमी नहीं छोड़ी। लेकिन मुझे इसमें ना Shi Hao की एक और बात बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि जो Shi Hao है ना कभी भी ना इसने ना जो अपने जो जिम्मेदारी है ना इनसे बचने की कोशिश नहीं की। यहाँ तक कि अगर इसकी कोई वाइफ है तो ये अपनी वाइफ को भी बेझिझक एक्सेप्ट कर लेता है। बाकी के बहुत से जो donghua है ना उनमें अगर कोई लड़की उनसे प्यार करती है तो वो लोग एक्सेप्ट नहीं करते, मगर मैंने Shi Hao में ये चीज देखी है कि ये बहुत ही ज्यादा लवली किस्म का इंसान है। अब बात करते हैं इसकी पावर लेवल्स के ऊपर। अगर मैं आप लोगों को ना आप जो बताने जा रहा हूँ ना उसको देख के आप लोग शायद कमेंट में मुझे गुस्सा भी करें और बहुत कुछ गलत गलत भी कह दें, मगर ये बात हंड्रेड परसेंट सच है। ऐसा कोई भी donghua में हीरो नहीं है जो Shi Hao को कम्बैट पावर में मार सके, यानी हैंड टू हैंड बैटल में Shi Hao को कोई भी नहीं हरा सकता। चाहे यहाँ पर मैं वाओ यान का भी नाम ले लूँ या टैंग फैंग का नाम ले लूँ या और भी हीरो है, वो हैंड टू हैंड बैटल में Shi Hao को नहीं मार सकते, क्योंकि जो इसकी टेक्निक है ना फाइटिंग की, आप इसको देखो, आपने जब इसके पिछले जो गॉड से ये जब लड़ रहा था उसका लेवल इससे कई गुना ज्यादा था और Shi Hao की उम्र भी इतनी कम है और इसको अभी तजुर्बा भी नहीं है फाइटिंग का सही से, मगर इसने उसको इतनी बुरी तरह टक्कर दी है कि अगला बंदा सही से इससे हैंड टू हैंड कम्बैट भी नहीं कर पा रहा था। इसलिए चाहे आप कमेंट्स में जितना मर्जी इस बात से आर्ग्यू करो, आप नहीं मानोगे इस बात को, चाहे जो मर्जी है, लेकिन ये बात बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सच है कि Shi Hao को हैंड टू हैंड बैटल में नहीं हराया जा सकता। ये है कि अगर आप हाँ और टेक्निक्स इस्तेमाल कर लो, क्योंकि मैंने अभी तक सिर्फ हैंड टू हैंड बैटल का बताया, मैंने और टेक्निक्स के बारे में नहीं बताया, ना मैंने और पावर्स के बारे में बताया। टेक्निक के जरिए Shi Hao को हराया जा सकता है, लेकिन जो हैंड टू हैंड बैटल है ना इसमें Shi Hao को नहीं हराया जा सकता।
हैंड टू हैंड बैटल ज़ाओयान की भी अच्छी है और टैंग फैंग की भी अच्छी है, मगर जो Shi Hao है इसका कोई अलग ही लेवल चला गया है हैंड टू हैंड बैटल पे। और अगर पावर लेवल की अब बात करें तो जो Shi Hao है ये इमोर्टल बन जाता है, मगर ये कभी भी नहीं मर सकता। जो novel का एंड होगा ना, novel के एंड में भी जो Shi Hao की उम्र होगी वो दो मिलियन साल से भी ज़्यादा होगी। और इसके पास सुप्रीम ब्लड लाइन भी है जो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, यहाँ तक कि जो इसकी सुप्रीम बोन है ना उससे भी ज़्यादा पावरफुल इसकी सुप्रीम ब्लड लाइन है। और सुप्रीम ब्लड लाइन है ना, इसी से ही सुप्रीम बोन को दोबारा बनाया जा सकता है। अगर आइटम की बात करें तो इस टाइम जो Shi Hao है उसके पास ना लाइटनिंग बैटल आर्मर भी है और जो डिवाइन स्ट्राइक स्टोन है वो भी Shi Hao के पास है इस टाइम। जो आर्मर है वो तो आपको पता चल ही गया नाम से कि वो किस काम आता है। और ये जो आर्मर है जो Shi Hao के पास पिछले वाला आर्मर था ना उससे कई गुना ज़्यादा पावरफुल है। और आपने इसको ना एक फाइट में देखा भी होगा जब Shi Hao इस आर्मर को यूज करता है। और इसके अलावा ही बहुत सारे आइटम है Shi Hao के पास जो बहुत ही सारे हैं, अगर मैं उनका नाम लेने लग जाऊँ तो मुझे तो लगता है कि आधा दिन निकल जाए। और इसी तरह अगर हम टेक्निक्स के बारे में बात करें तो टेक्निक्स भी बहुत सारी टेक्निक्स है। कुन पेंग टेक्निक है, लाइटनिंग एम्परर टेक्निक है, ट्रू फोनिक्स टेक्निक है, ड्रैगन क्लॉ टेक्निक है। इसी के अलावा और भी कई सारी टेक्निक्स हैं जो Shi Hao के पास इस टाइम है और ये सारी टेक्निक्स एक से एक ज़्यादा पावरफुल है। अगर आप इसी तरह जो Shi Hao है उसके लास्ट कल्टीवेशन लेवल की बात करें तो इधर है एक इमोर्टल एम्परर लेवल जो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक और इसको एक तरीके से लास्ट कल्टीवेशन लेवल कहा जा सकता है। मगर इसके बाद भी एक और लेवल आता है जो है डाओ सेक्रीफाइस लेवल, और उस पर अब तक सिर्फ Shi Hao ही आ सकता है और कोई भी नहीं आ सकता। यानी जो ये लेवल है ना इसको Shi Hao ने खुद ही बनाया है और ये लेवल कोई भी अचीव नहीं कर सकता, कभी भी कोई भी अचीव नहीं कर सकता। जो डाओ सेक्रीफाइस लेवल है यही समझो सबसे ज़्यादा पावरफुल लेवल है। इसमें हमारी स्पिरिट और हमारी बॉडी दोनों आपस में मिलकर अटैक करती है और जो स्पिरिट है वो बॉडी से कहीं भी अलग हो सकती है। और याद रखना, अगर अभी आप लोग कंपेयर करते हो ना कि आप हीरोज को अभी से ही डोंग हमें कंपेयर करने लग रहे हो, तो ये आप लोग फजूल ही काम कर रहे हो, क्योंकि ये जो हीरोज है ना अगर एक दूसरे के सामने आकर ना पहले ही एक दूसरे को गले लगा लेंगे। ये जो ये सारे जो मेन हीरोज है ना donghua की, इनका एक ही मकसद है अच्छाई का, और इनके अंदर कोई बुरी आदत है नहीं, इसलिए दूसरे हीरो को उनसे नफरत भी नहीं होगी। तो इसी के मतलब वजह से ना ये सारे आपस में बहुत ही ज्यादा अच्छे दोस्त होंगे। इसी तरह हमारी जो ग्रेट रूलर है ना वो हमारे सामने एक बड़ी मिसाल है। जैसे ज़ाओयान और लिंग डोंग आपस में पहली बार मिलते हैं तो एक दूसरे को मुस्कुरा के गले मिल लेते हैं, आगे जाके बहुत ही ज्यादा अच्छे अच्छे भाई बन जाते हैं आपस में। बल्कि जो ग्रेट रूलर है ना इसके आने से पहले लोगों को लगता था कि ज़ाओयान इतना पावरफुल होगा, लिंग डोंग इतना पावरफुल होगा, मगर ये देखो जैसे ही आपस में जो novel में मिले बहुत ही ज्यादा अच्छे दोस्त बन गए थे। इसी तरह एक भाई था जिसने एक कमेंट किया था कि ये कहते हैं कि ये जो ज़ाओयान है और ये जो लिंग डोंग है और जो Shi Hao और टैंग फैंग वगैरह, ये तो सिर्फ दुनियाओं में अंदर ही रह रहे हैं, यानी एक दुनिया को भी नहीं उड़ा सकते, और जो लू फोंग है वो तो जाके गैलेक्सीज को पार कर रहा है और गैलेक्सीज को उड़ा रहा है। तो मैं बात कर रहा हूँ कि जो लू फोंग है ना उसका जो novel है वो अभी आगे चल रहा है फिर, और अगर आप टैंक फैंग का जब novel पढ़ोगे ना, जो novel फाइव है उसका, आप लोगों को पता लग जाएगा कि जो टैंक फैंग है उसकी पावर क्या है। और इसी तरह ही अगर आप ग्रेट रूलर का जो novel पढ़ोगे ना उसमें आपको ज़ाओयान के बारे में पता लग जाएगा वो क्या चीज़ है। और जो Shi Hao है इसका भी novel जब खत्म होगा ना इसमें भी आपको पता लग जाएगा कि ये क्या चीज़ है। इसलिए हम इनको ना पहले जज नहीं कर सकते, क्योंकि अभी हम लोगों ने तो novel पढ़े नहीं है, हम लोग सिर्फ देखते हैं donghua, जो novel पढ़ते हैं उनको पता होता है आगे जाकर कौन क्या बनेगा। और इसी तरह एक और भाई ने मुझे कमेंट किया था कि जो अगेंस्ट the God का जो मेन लीड है यूनची, वो कोई खास पावरफुल नहीं है। भाई एक बात बता दूं मैं आपको, वो भी आगे जाके अपनी मर्जी से गैलेक्सीज बनाएगा और उड़ाएगा, और उसका जो फलफला है ना एक तरीके से पूरे यूनिवर्स में फैला हुआ होगा, क्योंकि वो अपनी एक फिंगर से ही कई यूनिवर्सिटीज उड़ा देगा। अभी इसकी जो शक्ल है ना ये मफहूम वाली, इसके ऊपर ना जाओ। और आप लोगों को लगता है कि ये सिर्फ लड़कियां ही पटा रहे हैं, मगर ये इसके अलावा और कुछ भी नहीं कर रही है। उसके अलावा भी बहुत ज़्यादा पावरफुल है। ये एक हैरम को रखने के लिए कोई ना कोई पावर तो चाहिए ना, तो ऐसे ही थोड़ी हर कमजोर बंदा एक हैरम बना के अपना बैठ जाएगा। और इसके हैरम में ज़्यादातर आगे जाकर गोडेस होंगी, देख लेना आप। और अगर मैं बाकी नॉवेल्स की बात करूँ और अगर मैं अगेंस्ट the God के novel की बात करूँ और अगर पावर के बारे में बात करें तो थोड़ा बहुत यूंची मुझे इन सबसे ऊपर लगता है, क्योंकि वो भाई खुद देखो एक गैलेक्सी बना रहा है और उड़ा रहा है और किसी को भी अपनी मर्जी से जिंदा कर सकता है और किसी को भी मार सकता है। यार कहाँ की लेवल की पावर होगी फिर उसकी। और ये सारी बातें ना मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा, ये सारी बातें ना हमें novel के अंदर ना एनफिफ्टर गॉड ने खुद बताई है। और एनफिफ्टर गॉड वो है जिसने अर्थ, दुनिया के हर इंसान, हर गॉड को बनाया, यानी हर एक चीज को एनफिफ्टर गॉड ने बनाया। और एनफिफ्टर गॉड ने कहा था कि ये आगे जाके मुझे भी क्रॉस कर देगा, क्योंकि जो एनफिफ्टर गॉड है ना वो एनर्जीज को कंट्रोल नहीं कर सकती। एनर्जीज ने मिलकर एनफिफ्टर गॉड को बनाया, मगर जो एनर्जीज है एनफिफ्टर गॉड उन्हें कंट्रोल नहीं कर सकती। लेकिन जुनची आगे जाके इन एनर्जीज को भी कंट्रोल करेगा। लेकिन यह सब कुछ होगा novel के एंड में, क्योंकि अगर अभी उसको इतना ओवर पावर कर दिया तो फिर क्या हमें सीरीज का मजा ही नहीं आएगा। इस वजह से आप लोगों को novel के एंड होने तक का इंतजार करना पड़ेगा। और अगर हम नॉवेल्स की बात करें तो जो अभी ये जो perfect world, battle through the heavens, इन सब के novel अभी बहुत ही ज़्यादा लंबे पड़े हैं, यानी अभी इनको ख़त्म होने में बहुत ही ज़्यादा टाइम है, कम से कम आठ साल लग ही जाएंगे इनको ख़त्म होते होते। perfectworld का तो अभी बहुत सारा novel पड़ा है आगे, इसलिए तब तक के लिए आप लोगों को करना पड़ेगा वेट, क्योंकि जिन जिनको ज़्यादा जल्दी था उन लोगों ने तो novel पढ़ के फारिग भी हो गए हैं। इसी बात से अब आप लोगों का डाउट इस मामले में क्लियर हो गया होगा कि जो शिया है ना वो कोई आम लेवल पर तो बंदा है नहीं, जो शिया है वो भी कोई अलग ही लेवल का बंदा है। ऐसे थोड़ी यार उसको हर कोई साउथ का हीरो साउथ का हीरो बुला रहा है, कोई वजह है तो सही ना जो उसको हर कोई साउथ का हीरो बुला रहा है। लेकिन ना मुझे ना वो हीरो ज़्यादा पसंद है जो अच्छे होने के साथ साथ ना थोड़े बहुत बैडएस भी हों, क्योंकि जो अच्छे हीरो होते हैं कभी कभार उन लोगों पे रहम दिखा देते हैं जिन पे नहीं दिखा रहा था, और वो आगे आके उनको कोई बहुत ही बड़ा धक्का मार देते हैं। फिर वैसे ये एक कंपैरिजन वीडियो नहीं थी, मैंने बस आप लोगों को इनकी पावर लेवल के बारे में बताया कि कौन कितना पावरफुल होगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक बिल्कुल न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें।